यार मैं एतनी बार गया हूँ KFC मेरे साथ ऐसा क्यों नहीं होता जॉर्जा की जोयाना ओलिवर नाम की इस लेडी ने अपना रेगुलर KFC सैंडवेच ओडर किया। सब कुछ बढ़िया चल रहा था कि जब उन्होंने अपना सैंडवेच ओपन किया तो उस सैंडवेच के अंदर 543 डॉलर्स यानी करीबन 43,000 रुपीज निकले। फिर उस restaurant ने बताया कि उन्होंने गलती से अपनी पूरी दिन की cash deposit उस सैंडवेच में रख दी थी। जोयाना ने अपनी financial condition देखते हुए पहले तो दो बर सोचा कि ये वापस करूँ की नहीं। लेकिन लास्ली उन्होंने वापस कर दिये और KFC ने खुशोगर उनकी उस दिन की meal refund करी और एक free meal का voucher वे दिया। मालनों आप सुबह उठे और आपको पता चले कि आपके पास google.com का domain है। मैं तो समान पैक करकर आगए किसी island पे छुप जाओंगा। तो 2016 में एक वेट सार्में नाम का आदमी पस ऐसे ही मज़े के लिए google के domain का price चक कर रहा था। और उसने देखा कि ये सिर्फ 12 dollars के लिए available था और वेट के पास ये domain पूरे एक मिनट के लिए रहा। और फिर उनके पैसे refund हो गए और उनके bank में 12 dollars की जगह 6006.13 dollars आ गए जो की google ही है बट numerically बाद में google ने इस amount को भी डबल कर दिया जब उनको पता चला कि वेट ने पैसे charity को डोनेट कर दिये थे। वैसे आप domain वापिस करने के कितने लेते मुझे comments में ज़रूर बताना।